वीडियो ना बना के या फिर youtube में अपना चेहरा ना दिखा के क्या हम youtube से पैसा कमा सकते हैं? तो ये एक बहुत ही कॉमन क्वेश्चन है जो भी नए यूट्यूबर्स आते हैं या फिर जो ऑनलाइन मार्केटर होता है या फिर जो youtube को एज ए प्रोफेशन शुरू करना चाहते हैं, उन लोगों के लिए ये एक बहुत ही कॉमन क्वेश्चन है। तो कुछ लोगों को वीडियो में अपना फेस दिखाना कंफर्टेबल नहीं होता है या फिर कोई लोग वीडियो बनाना नहीं चाहते हैं या फिर कुछ लोगों को वीडियो बनाना नहीं आते हैं, तो क्या वो लोग youtube से पैसा कमा सकते हैं? जी हाँ फ्रेंड, बिल्कुल कमा सकते हैं। तो एक्चुअली youtube से हमें पैसा कैसे मिलता है? तो हमारा youtube में एक चैनल होता है जो कि Adsense के साथ लिंक होता है, जिसकी वजह से हमारे youtube channel के videos के ऊपर ads आते हैं और ads का जो रेवेन्यू होता है वही हमें एज ए पेमेंट मिलता है या फिर उसी से हमें अर्निंग होता है। ठीक है, youtube ने अपनी पॉलिसी में क्लियरली लिखा है कि आपको अगर youtube से पैसा कमाना है तो आपको अपने खुद का कंटेंट बनाना पड़ेगा, वीडियो कंटेंट। तो अगर मैं खुद से वीडियो नहीं बना सकता हूँ तो क्या मैं youtube से अर्निंग नहीं कर सकता? नहीं, ऐसा नहीं है, आप बिल्कुल कर सकते हो, लेकिन उसके लिए आपको कुछ प्रॉपर मेथड है, कुछ गाइडलाइंस है जिसको आपको फॉलो करना पड़ेगा। हालांकि ऐसे बहुत सारे मेथड्स हैं जिससे आप खुद से वीडियो ना बना के भी youtube से अर्निंग कर सकते हो, लेकिन एक वीडियो में इतने सारे मेथड मैं डिस्कस नहीं कर पाऊंगा। तो आज की इस वीडियो में मैं वो मेथड डिस्कस करने वाला हूँ जो इनमें से सबसे ज़्यादा इफेक्टिव है और जिससे आप बहुत ही जल्दी बहुत अच्छा अर्निंग कर सकते हो। और ये बिल्कुल इजी है, इसमें आपको कोई एक्सपीरियंस की ज़रूरत नहीं है, इसमें आपको कोई स्किल्स की ज़रूरत नहीं है। अगर आप एकदम बिगिनर हो तब भी आप इससे अर्निंग कर सकते हो। और ये मेथड सबसे अच्छा इसीलिए है कि इससे वीडियो से अर्निंग बहुत ही जल्दी हो जाएगा और इससे वीडियो का वायरल होने का या फिर वीडियो ट्रेंडिंग में आने का बहुत ज़्यादा चांस रहता है। ठीक है, तो अभी हम क्या करेंगे, हम पहले जानेंगे कि ये मेथड क्या है, इससे कैसे अर्निंग होता है, लोग इससे कैसे अर्निंग कर रहे हैं। उसके बाद हम इस मेथड को इम्प्लीमेंट करेंगे, यानी कि हम लाइव एक वीडियो बनाएंगे, उस वीडियो को हम अपलोड भी करेंगे और जानेंगे कि कैसे हम कोई भी नॉलेज ना लगा के अपना वीडियो ना बना के youtube से कैसे अर्निंग कर सकते हैं। तो चलिए अपने कंप्यूटर स्क्रीन पे चलते हैं।
तो गाइज़ यहाँ पे आप लोग देख सकते हो कि मैं अपने कंप्यूटर स्क्रीन पे आ गया हूँ और यहाँ पे आके मैं सर्च कर रहा हूँ T Series versus PewDiePie live subscriber count. तो ये मैं क्यों कर रहा हूँ मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ। तो पहले मैं आप लोगों को जस्ट दिखाना चाहता हूँ। तो यहाँ पे आप लोग देखिए ये एक लाइव सब्सक्राइबर काउंट चल रहा है, ठीक है, जो youtube के ऊपर। और अगर आप देखोगे तो अभी इसको लगभग 452 लोग देख रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पे ये एक्चुअली कोई वीडियो नहीं है, इन्होंने क्या किया है एक वेबसाइट में जहाँ पे इजीली दिख जाता है लाइव सब्सक्राइबर काउंट, अगर आप लोगों को नहीं पता है तो मैं आप लोगों को दिखा दूंगा, ठीक है। तो वहाँ से ये लोग जस्ट उसका एक फुटेज यहाँ पे लाइव डाल रहे हैं और लोग उसको देखते भी हैं, ठीक है। मुझे नहीं पता लोग क्यों देखते हैं, बट लोग लाइव सब्सक्राइबर काउंट जो है या फिर जो लाइव स्ट्रीमिंग है लोग उसको देखते हैं। और लाइव स्ट्रीमिंग में आपका कोई काम नहीं होता, आपको बस एक बार ही उसमें काम करना होता है लाइव स्ट्रीमिंग स्टार्ट करने के लिए, उसके बाद वो लाइव स्ट्रीमिंग चलता ही रहता है, ठीक है। और इसमें एडवर्टाइजमेंट भी आता है और इससे अर्निंग भी होता है। तो मैं आपको पहले जस्ट एक दो चैनल दिखा देता हूँ। तो फर्स्ट चैनल है जैसे फ्लेयर टीवी है, ठीक है। तो इन्होंने भी जैसे PewDiePie versus T Series live subscriber count इन्होंने चालू किया था। तो ये लोगों ने अभी ये सब्सक्राइबर काउंट का जो बैटल है PewDiePie versus T Series इन्होंने बंद कर दिया, लेकिन आप इसका जो व्यूज़ है वो आप देख सकते हो, ठीक है। कितना है, 116 मिलियन, मतलब 116 मिलियन एक लाइव सब्सक्राइबर काउंट से इनका अर्निंग है। तो अभी मैं इनका, अभी मैंने सॉर्ट बाय मोस्ट पॉपुलर किया था, मैं न्यूएस्ट करता हूँ। तो ये लोग क्या करते हैं अभी मैं आप लोगों को दिखाने के लिए। तो यहाँ पे आप लोग देखिए ये लोग मेनली लाइव स्ट्रीमिंग ही करते हैं अपने चैनल में। ये लोग मतलब अपने चैनल में कोई वीडियो नहीं डालते हैं, ओनली लाइव स्ट्रीमिंग करते हैं। जहाँ जैसे यहाँ पे देखिए ये गेम खेल रहा है, इसका लाइव स्ट्रीमिंग कर रहा है। यहाँ पे यूएस का real time corona virus tracker का लाइव स्ट्रीमिंग कर रहे हैं। ये सारे इन्फॉर्मेशन जो है आपको वेब पे मिल जाएगा। बहुत सारे वेबसाइट है जहाँ पे लाइव काउंट दिखाते हैं, उसको बस ये लोग स्ट्रीमिंग कर रहे हैं। तो मैं आपको और एक दो चैनल दिखा देता हूँ। जैसे ये एक चैनल है चेन बोल के, तो यहाँ पे देखिए ये लोग सेम लाइव स्ट्रीमिंग को, जैसे कि टी सीरीज वर्सेस प्यूडीपाई, इसको ये लोग लगभग one two three four five six seven eight nine, मतलब नाइन लाइव स्ट्रीमिंग ये लोग चला रहे हैं, ठीक है, ठीक है। तो देखिए नाइन लाइव स्ट्रीमिंग ये लोग सेम टॉपिक के ऊपर चला रहे हैं और ये सारे लाइव स्ट्रीमिंग कोई ना कोई देख रहा है। देखिए इसमें 486 लोग देख रहे हैं, इसमें 308 लोग देख रहे हैं, इसमें 220 लोग देख रहे हैं। तो इतने सारे लोग देख रहे हैं। जब ये लाइव स्ट्रीमिंग बंद करेंगे तो यहाँ पे आपको इसका क्यूमुलेटिव जो व्यूज़ है वो दिखेगा। जैसे कि इसके लिए मैंने आपको दिखाया था कि ये आपका फ्लेयर टीवी में जो मैंने दिखाया था जो मैक्सिमम था जिसमें 116 मिलियन था, तो ऐसे ही इसका भी बहुत व्यूज़ ये सारे videos में मिलेगा। तो ये लोग एक ही लाइव स्ट्रीमिंग को इतना बार मतलब रियल टाइम में चला रहे हैं, एक साथ नौ नौ लाइव स्ट्रीमिंग को चला रहे हैं, कुछ भी काम नहीं है, एक बार लाइव स्ट्रीमिंग करके इन्होंने छोड़ दिया और लोग रियल टाइम में लाइव स्ट्रीमिंग देख रहे हैं, ठीक है। सिर्फ इतना ही नहीं है, मैं और भी चैनल्स है, ये भी एक चैनल है देखिए यहाँ पे स्ट्रीम इंडिको, ये भी जस्ट मेनली लाइव स्ट्रीमिंग ही डालते हैं और इन लोगों का ये सारे लाइव स्ट्रीमिंग के ऊपर videos के ऊपर एडवर्टाइजमेंट भी आते हैं और इन इससे इन लोगों का अर्निंग भी होता है, ठीक है। मैंने फ्लेयर टीवी इसलिए दिखाया था, फ्लेयर टीवी का देखिए इनका videos ज़्यादा नहीं है, लगभग दस बीस videos होगा, लेकिन सब्सक्राइबर देखिए आपका 2.4 मिलियन इनका सब्सक्राइबर है और इनका अर्निंग भी उसके हिसाब से है। तो ये आप लोगों को देख के लग रहा होगा कि ये बनाना काफ़ी मुश्किल है, लेकिन ये बिल्कुल भी मुश्किल नहीं है। आप अगर चाहो तो आप भी ईजिली ऐसे ही लाइव स्ट्रीमिंग चला सकते हो, कोई भी ऐसे सब्सक्राइबर बैटल या फिर फॉलोअर बैटल जैसे ट्विटर फॉलोअर, ये सब आप इजीली कर सकते हो, जो कि हम अपने वीडियो में भी अभी डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है। तो सबसे पहले मैं दिखा दूं कि आपको ये पहले कहाँ से मिलेगा। तो उसके लिए एक वेबसाइट है socialblade डॉट कॉम। तो आप जाके गूगल पे सर्च कर लीजिए या फिर डायरेक्ट socialblade डॉट कॉम पे आ जाइए और वहाँ पे जाके कोई भी आप चैनल का नाम लिख दीजिए। जैसे यहाँ पे अगर मैं लिखता हूँ कैरी मिनाटी, ठीक है, कैरी मिनाटी, तो यहाँ पे देख लीजिए कैरी मिनाटी का चैनल खुल गया है, ठीक है। तो अभी अगर मैं यहाँ पे नीचे आ जाऊँ तो मुझे लाइव सब्सक्राइबर काउंट के लिए मैं यहाँ से डायरेक्ट लाइव पे क्लिक कर सकता हूँ, या फिर ऊपर भी एक ऑप्शन है लाइव सब्सक्राइबर काउंट बोल के, आप यहाँ पे भी क्लिक कर सकते हो, ठीक है। तो किसी भी एक जगह पे आप क्लिक कर लीजिए। मैं यहाँ पे क्लिक करके आपको दिखा देता हूँ कि आपको यहाँ पे जो कैरी मिनाटी का लाइव सब्सक्राइबर जो काउंट है वो आपको यहाँ पे दिख जाएगा कि उनका सब्सक्राइबर क्या है, कैसे हो रहा है, ठीक है। तो सिमिलरली आपको फॉलोअर काउंट्स भी दिख जाएगा। तो जनरली किस किस चीज़ पे लोग देखना पसंद करेंगे, तो आपको ऐसे कुछ चीज़ों पे लाइव स्ट्रीमिंग करना पड़ेगा जो लोग देखना पसंद करेंगे। जैसे सलमान खान, शाहरुख खान, इन लोगों का कैसा है, इन लोगों का जो फॉलोअर्स है वो बहुत ज़्यादा होता है ट्विटर पे, ठीक है। तो अगर मैं हम इस इन लोगों का ट्विटर फॉलोअर का अगर हम बैटल करेंगे कि शाहरुख खान का Twitter follower versus Salman Khan, उनका लाइव फॉलोअर बैटल अगर हम करेंगे तो वो कैसे कर सकते हैं, ठीक है। क्योंकि अगर हम वो भी करेंगे तो वो भी लोग देखना पसंद करेंगे, क्योंकि इंडिया में शाहरुख खान सलमान खान का फ़ैन बहुत है, तो वो लोग ये देखना पसंद करेंगे। लेकिन हमें उनका ट्विटर हैंडलर कैसे मिलेंगे, तो पहले आप गूगल पे जाके सर्च कर लीजिए शाहरुख शाहरुख खान ट्विटर हैंडल, मैंने सर्च किया था इसलिए दिखा रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे आने के बाद यहाँ पे देखिए इनका जो ट्विटर हैंडल का नाम है वो है I am S R K, ठीक है। तो मैं इसको कॉपी कर लेता हूँ I am S R K को, तो मैंने इसको कॉपी कर लिया और मैं यहाँ पे जाके अभी जो youtube है इसको मैं क्या कर दूँगा, ट्विटर करके यहाँ पे मैं वही पेस्ट कर दूँगा जो I M S I I M S R K वाला है। तो मैंने वो पेस्ट कर दिया। अब मैं यहाँ पे सर्च कर लेता हूँ, ठीक है। यहाँ पे देखिए मेरे पास एस आर के का अकाउंट खुल गया है, जो socialblade में एस आर के का डिटेल्स आ गया है। यहाँ पे मैं इनका लाइव फॉलोअर काउंट देखने वाला हूँ, तो मैं यहाँ पे राइट क्लिक करके मैं इसको अलग से टैब में खोल लेता हूँ। तो यहाँ पे मुझे एस आर के का जो लाइव फॉलोअर काउंट है वो मुझे दिख रहा है, रियल टाइम में कितना बढ़ रहा है, कितना कम हो रहा है, ये सारी चीज़ें मुझे दिख रहा है। और मुझे सिमिलरली सलमान खान का भी चाहिए, तो मैं यहाँ पे सलमान खान का भी देख लेता हूँ। मैं इन लोगों का इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि इन, इनका भी जो सब्सक्राइबर है वो लगभग इक्वल ही है। तो यहाँ पे सलमान खान का जो है वो है बीइंग सलमान खान, ठीक है। तो मैं पहले वो कॉपी कर लेता हूँ और फिर जाके मैं इसी को socialblade में पेस्ट कर देता हूँ, ठीक है। और फिर हम सर्च कर लेते हैं।
तो यहाँ पे देखिए जो सलमान खान का भी है वो भी हमें यहाँ पे दिख गया अकाउंट। यहाँ पे हम उनका भी लाइव फॉलोअर काउंट देख लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए सलमान खान का मुझे लाइव फॉलोअर काउंट दिख रहा है, ठीक है, वो भी 40 मिलियन एंड समथिंग है। और यहाँ पे शाहरुख खान का भी 40 मिलियन एंड समथिंग है। सलमान खान का हालांकि ज़्यादा है, लेकिन इन लोगों का ऐसे ही ज़्यादा कम होता रहता है। तो इसलिए हमें ये सब्सक्राइबर बैटल करना है, सॉरी इसलिए हमें ये फॉलोअर बैटल करना है ताकि लोग इसे देखें और जो इनका फैंस है वो लोग स्पेशली इनको देखेंगे। हमें थंबनेल भी ऐसे देना है, हमें ऐसे टैग्स देना है ताकि वो इनके फॉलोअर्स के पास जाए और वो लोग इनको देखें और जिससे हमारे videos पे व्यू आए और हमें उससे अर्निंग हो, ठीक है। तो चलिए हम इसका कैसे क्रिएट कर सकते हैं वो हम देख लेते हैं। तो हालांकि ये लाइव स्ट्रीमिंग के लिए काफ़ी सारे सॉफ्टवेयर हैं, बहुत सारे पेड सॉफ्टवेयर है, बहुत सारे फ्री सॉफ्टवेयर भी है। तो आज हम जिससे काम करेंगे वो बिल्कुल फ्री सॉफ्टवेयर है और उससे आपका सारे काम हो जाएगा। तो सॉफ्टवेयर का नाम है OBS studio, ठीक है। तो आप OBS studio यानी कि ओपन ब्रॉडकास्ट सॉफ्टवेयर, क्योंकि जो लाइव स्ट्रीमिंग करते हैं उसका मतलब हम ब्रॉडकास्टिंग करते हैं जो हर कोई देख सकता है, तो इसीलिए ये ओपन ब्रॉडकास्ट स्टूडियो है। ये बिल्कुल फ्री है, इसके लिए आपको एक पैसा भी नहीं लगेगा। तो आप पहले इस सॉफ्टवेयर को डाउनलोड कर लीजिए। तो जब भी आप डाउनलोड पे क्लिक करेंगे आपके सामने ये तीन ऑप्शन रहेगा, विंडोज़, फिर एप्पल और मैक जो होता है, और फिर लिनक्स। मेरे पास विंडोज़ का लैपटॉप है, तो आपके पास भी अगर विंडोज़ का लैपटॉप है तो विंडोज़ का डाउनलोड कर लीजिए। तो आपको यहाँ पे डाउनलोड इंस्टॉलर पे क्लिक करना है और इंस्टॉलर डाउनलोड हो जाएगा, फिर आपको इंस्टॉल करना है। तो मेरे पीसी में ऑलरेडी इंस्टॉल है, तो अभी मैं वीडियो लंबा हो रहा है, बट मैं यहाँ पे आप लोगों को पूरा कंप्लीट ट्यूटोरियल देना चाहता हूँ, इसलिए मैं वीडियो को थोड़ा लंबा हो रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे अभी हम क्या करेंगे, आ, इसको डाउनलोड कर लिया मैंने। अभी मैं यहाँ पे सॉफ्टवेयर में जाके पूरा के पूरा जो कैसे हमें ये लाइव स्ट्रीम को सेटिंग करना है, कैसे पब्लिश करना है, वो चीज़ें देखते हैं, ठीक है। तो चलिए हम सॉफ्टवेयर ओपन कर लेते हैं। तो गाइज़ अभी हम आ गए हैं अपने सॉफ्टवेयर इंटरफेस पे। तो सॉफ्टवेयर के इंटरफेस आपको कुछ इस टाइप का दिखेगा जब आप OBS studio को ओपन करेंगे। बस एक चीज़ आपको बता देता हूँ कि आप जिस भी पीसी में करेंगे उस पीसी में आपको इंटरनेट कनेक्शन होना ज़रूरी है, ठीक है। ये OBS studio के लिए नहीं, वो लाइव स्ट्रीमिंग के लिए आपको इंटरनेट कनेक्शन होना ज़रूरी है, ठीक है। तो पहले आपको OBS studio को खोल लेना है, तो उसको इस टाइप से आपको दिखेगा। अभी हमें क्या करना है, यहाँ पे हमें एक एक सीन ऐड करना पड़ेगा। तो पहले हम क्या करेंगे, नीचे देखिए आपको सीन का जो बटन है वहाँ पे आपको क्लिक करना है। तो इस प्लस बटन पे जब आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने एक ब्लैंक स्क्रीन आ जाएगा, ठीक है। तो ये बेसिकली एक सीन है, तो इस पर हमें एक सोर्स ऐड करना पड़ेगा। तो सोर्स के लिए हमें सोर्स वाले बटन पर क्लिक किया हमने, और यहाँ पे देखिए हमें सोर्स के लिए हमें ब्राउज़र सेलेक्ट करना है, क्योंकि हमें ब्राउज़र से ही लाइव स्ट्रीमिंग को दिखाना है, ठीक है। तो हम ब्राउज़र पे क्लिक करेंगे। तो ब्राउज़र पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको पहले नाम डालना है, तो हम यहाँ पे पहले डाल लेते हैं शाहरुख खान। उसके बाद हमें यहाँ पे सोर्स को ओके करना है।
सो इसको जब भी आप ओके करेंगे तो यहाँ पे आपके अभी यूआरएल देना पड़ेगा। तो यूआरएल के लिए हम क्या करेंगे, हम दोबारा अपने वेबसाइट पे जाएंगे जहाँ पे हम लाइव स्ट्रीमिंग देख रहे थे, जहाँ पे हम लाइव फॉलोअर काउंट देख रहे थे। तो यहाँ पे आके ऊपर में जो हमें लिंक दिख रहा है वो लिंक को हमें कॉपी करना है और इस लिंक को हमें कॉपी करके यहाँ पे यूआरएल पे डाल देना है, ठीक है। तो हमने यूआरएल पे डाल दिया। तो अभी हमें विड्थ एंड हाइट को सेट करना है। तो ये चीज़ आपको ध्यान में रखना है। हमारा विड्थ होगा 1280 एंड हाइट होगा 720, ठीक है। तो ये हमने रख दिया और हम अभी इसको ओके कर देते हैं। अभी हम थोड़ा इसको रिसाइज भी कर लिए, ठीक है, क्योंकि हमें इसके साइड पे और एक सीन भी दिखाना है जो कि सलमान खान का जो सब्सक्राइबर काउंट होगा। तो उसके लिए हमने दोबारा एक हमें सोर्स ऐड करना है। तो यहाँ पे भी हम ब्राउज़र पे चलते हैं। यहाँ पे हमने नाम दे दिया सलमान खान और यहाँ पे हमें ओके करना है और फिर सलमान खान वाला हमें लिंक कॉपी करके इसके यूआरएल में डालना है। और फिर यहाँ पे भी देखिए हमने विड्थ और हाइट जो है वो हमने सेम रखा है, ठीक है। अभी हम इसको ओके कर देते हैं। तो अभी हमने दोनों को एडजस्ट कर लिए हैं। तो हमें लेफ्ट साइड पे शाहरुख खान का और राइट साइड पे सलमान खान का लाइव सब्सक्राइबर काउंट दिख रहा है, ठीक है। अभी हमें यहाँ पे थोड़ा बैकग्राउंड को इसका ठीक करना है, तो उसके लिए हम और एक सीन ऐड करते हैं। वहाँ पे कलर सोर्स सिलेक्ट करके इसको हम ओके करके वाइट कलर सिलेक्ट कर लेते हैं पहले। तो हमारा बैकग्राउंड वाइट हो गया। इसको हम ड्रैग करके नीचे कर देंगे तो ये बैक एंड पे चला जाएगा। तो हमने ड्रैग करके नीचे कर दिया, अब ये बैक एंड पे चला गया। अभी हमें यहाँ पे लोगों को दिखाने के लिए यहाँ पे हम ऊपर शाहरुख खान सलमान खान लिख सकते हैं, सब्सक्राइबर बैटल, या फिर आप चाहो तो इसमें फ़ोटो भी डाल सकते हो। तो इसके लिए मैं हम थोड़ा कम कर लेते हैं। तो हमने यहाँ पे एक थंबनेल जैसा बना लिया, यहाँ पे शाहरुख खान वर्सेस सलमान खान हमने लिख लिया है और हु विल विन, ठीक है। और इसको हम यहाँ पे सोर्स में जाके इमेज में जाके इंपोर्ट कर लेते हैं। इमेज में क्या हमने ओके किया। अब उस फाइल को जो हमने डाउनलोड किया उसको हम ब्राउज़ किया और हमने इसको इंपोर्ट कर लिया। तो यहाँ पे आप देखिए अभी हमारे सामने रेडी हो गया। तो ये हमारा लाइव फॉलोअर बैटल रेडी हो गया। इसको अभी हमें पब्लिश करना है, ठीक है। तो पब्लिश करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, तो यहाँ पे देखिए राइट साइड पे नीचे देखिए यहाँ पे आपको एक सेटिंग वाला ऑप्शन मिलेगा। तो हमें सेटिंग में जाना है। सेटिंग में क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन मिलेगा। तो मैं सारे ऑप्शन में नहीं जाऊँगा, बट मैं एक बार नेविगेट कर लेता हूँ, तो आप लोग सेटिंग्स वगैरह देख लीजिए। यहाँ पे आप वीडियो को पॉज करके अपने सॉफ्टवेयर में भी यही सेटिंग रखना। तो मेनली जो है हमें स्ट्रीमिंग में फोकस करना है। तो मैंने वीडियो एंड आउटपुट आप लोगों को दिखा दिया। अभी मैं स्ट्रीमिंग में जा रहा हूँ। तो स्ट्रीमिंग में जाके हमें सर्विस में सिलेक्ट करना है YouTube स्लैश YouTube गेमिंग, ठीक है। तो हम इसको सिलेक्ट कर लिया हमने। तो यहाँ पे हमें सर्वर सिलेक्ट करना है और उसके नीचे हमें डालना है स्ट्रीम की। तो ये स्ट्रीम की आपको कहाँ पे मिलेगा, तो इसके लिए आपको क्या करना है, आप पहले अपने youtube में जाइए और youtube स्टूडियो में जाइए। स्टूडियो में जाने के बाद आपको क्या करना है, जहाँ से आप वीडियो अपलोड करते हो उस क्रिएट वाले बटन पर आपको क्लिक करना है। नीचे गो लाइव का ऑप्शन आएगा, तो गो लाइव पे आप क्लिक कीजिए। आने के बाद नीचे देखिए लेफ्ट साइड पे आपको नीचे स्ट्रीम नाउ क्लासिक वाला ऑप्शन है, तो वहाँ पे क्लिक कर लीजिए। तो हमने क्लिक कर लिया तो आपके सामने ये विंडो ओपन हो जाएगा, ठीक है। तो इसी विंडो में जब आप थोड़ा नीचे आओगे तो आपको यहाँ पे server URL and stream name की आपको मिल जाएगा, ठीक है। तो आपको इसको मैं आपको दिखा नहीं सकता क्योंकि अगर आपके पास मेरा server URL and stream की है तो आप भी मेरे चैनल में लाइव स्ट्रीमिंग कर सकते हो, तो इसलिए। लेकिन आप अगर अपने चैनल में जाके देखोगे तो ये आपको मिल जाएगा। तो इसको हमें कॉपी करना है इसी स्ट्रीम की को और सर्वर यूआरएल को। तो हमने वहाँ से स्ट्रीम की एंड सर्वर यूआरएल को कॉपी किया और यहाँ पे आके हमने डाल दिए हैं। अभी हमें क्या करना है, ओके करना है। तो हमने ओके कर दिया है। तो यहाँ पे देखिए हमारा जो लाइव स्ट्रीमिंग के लिए ऑलमोस्ट रेडी हो गया है, ठीक है। अभी हमें कुछ बेसिक काम करना है। तो अभी हम चैनल पे आ गए हैं और चैनल पे आके हमारा कुछ काम रहेगा, जैसे नॉर्मली वीडियो अपलोड करने के बाद या फिर वीडियो अपलोड करने के टाइम पे आप लोगों का रहता है। तो पहले हमें एक टाइटल देना है और ऐसे टाइटल देना है जिसको देख के लोग क्लिक करना चाहिए। तो हमने यहाँ पे दिए हैं Shahrukh Khan versus Salman Khan Twitter follower battle. तो उसके हिसाब से हमने फिर यहाँ पे डिस्क्रिप्शन भी डाल दिए हैं। और डिस्क्रिप्शन में आप लोग ट्राई करना कि आप जितने हो सके आप लोग डिस्क्रिप्शन में हैशटैग डालें, ठीक है। तो यहाँ पे हमने काफ़ी सारे हैशटैग डाल दिए हैं क्योंकि ये हैशटैग से क्या होता है, ये ट्रेंडिंग में जाते हैं और हैशटैग से लोग सर्च करते हैं अभी जनरली। तो डिस्क्रिप्शन के अंदर आप हैशटैग डाल दीजिए, लेकिन टैग में आप लोग हैशटैग मत डालिए। उसके बाद बाकी सारा सेटिंग आप देख लीजिए जो हमने वीडियो में रखा है। और इसको हमने प्राइवेसी को पब्लिक में सेट कर दिया, कैटेगरी एंटरटेनमेंट कर दिए हैं, ठीक है। उसके बाद मेन जो ऑप्शन है वो है स्ट्रीम ऑप्टिमाइजेशन। तो इसको हमने लो लेटेंसी कर दिए हैं, ठीक है। आप नॉर्मल या अल्ट्रा लो लेटेंसी भी कर सकते हो। तो normal latency generally high performance या फिर हाई रेजोल्यूशन वाला वीडियो स्ट्रीमिंग के लिए होता है, तो वो गेमिंग के लिए सही रहता है। तो हमें हाई रेजोल्यूशन का ज़रूरत नहीं है, तो हमें यहाँ पे लो लेटेंसी पे ही चल जाएगा। तो हमने लो लेटेंसी सिलेक्ट कर लिया है। उसके बाद हमें क्या करना है, हमें टैग्स डालना है। तो यहाँ पे मेन चीज़ है कि आपको अच्छे अच्छे टैग्स डालना है ताकि आपका वीडियो ट्रेंडिंग में आए, लोग सर्च ऑप्शन से आपके वीडियो को देखें। तो टैग्स हमें कैसे मिलेगा, तो पहले आप youtube में आके नॉर्मली सर्च कर लीजिए सलमान खान वर्सेस शाहरुख खान, ठीक है। यहाँ पे आपको देखिए काफ़ी सारे videos मिल जाएगा, ठीक है, या फिर सर्च सजेशन भी मिल जाएगा। अभी कोई एक आप अच्छा वाला वीडियो उठा लीजिए जहाँ पे आपका व्यूज़ अच्छा है और उस वीडियो से आप यहाँ से टैग्स को डायरेक्ट कॉपी कर सकते हो। तो मेरे यहाँ पे वीड I Q का एक्सटेंशन है, तो अगर आप चाहो तो ये भी आप इंस्टॉल कर लीजिए, क्योंकि इससे क्या होता है आप डायरेक्ट टैग्स को सिलेक्ट करके उसको कॉपी कर सकते हो और फिर अपने वीडियो के टैग्स में इसको डायरेक्ट पेस्ट कर सकते हो, ठीक है। तो हमारा ऑलमोस्ट हो गया, टैग भी हमने डाल दिया है। अभी हमें इसको पब्लिश करना है। तो हमने यहाँ पे सेव कर दिया इसको सारे इन्फॉर्मेशन डाल के, ठीक है। अभी हमें क्या करना है, हमें OBS studio में आना है, यहाँ पे आके स्टार्ट स्ट्रीमिंग पे क्लिक करना है। तो स्टार्ट स्ट्रीमिंग पे हम जब क्लिक कर दिए, नीचे देखिए यहाँ पे लिंक जो है वो ग्रीन हो गया है, यानी कि आपका स्ट्रीमिंग शुरू हो गया है। अभी हम चैनल पे जाके देखते हैं तो यहाँ पे देखिए हमारे चैनल पे भी लाइव लिख के आ गया है, यानी कि स्ट्रीमिंग लाइव हो गया है। तो अभी हम एक दूसरे ब्राउज़र से इसी लाइव स्ट्रीमिंग को खोल लेते हैं और देखते हैं कि कैसे दिखता है। तो यहाँ पे आप देखिए हमारा स्ट्रीमिंग लाइव हो गया, तो आपको वीडियो कुछ इस टाइप से दिखेगा जहाँ पे आपका लाइव स्ट्रीमिंग हो रहा है। तो फ्रेंड यही है इसका सारे चीज़ें। तो मैंने एक लाइव स्ट्रीमिंग दिखाया है। अभी बहुत सारे ट्रेंडिंग टॉपिक चल रहे हैं, जैसे अभी आप कर सकते हो कैरी मिनाटी वर्सेस अमित भड़ाना, क्योंकि दोनों का ही लगभग ट्वेंटी मिलियन सब्सक्राइबर होने वाला है, तो ये एक अच्छा बैटल हो सकता है। आप लोग अगर चाहें तो ये भी आप कर सकते हो। तो साथ में जैसे अभी socialblade में टिकटॉक का भी लाइव फॉलोअर काउंट आ गया है, तो उसको भी आप यूज़ कर सकते हो और उसको भी यूज़ करके आप ऐसे ही फॉलोअर बैटल कर सकते हो। और ये काफ़ी ईजी है, तो I don't think कि इसके लिए आप लोगों को ज़्यादा नॉलेज की ज़रूरत है। तो अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना ऐसे ही वीडियो देखने के लिए। और बाकी मेथड्स के ऊपर अगर आप लोगों को और videos चाहिए तो आप लोग प्लीज़ कमेंट करके बताएं। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे। तब तक के लिए bye, take care and have a nice day.